किसी इंसान को बर्बाद करना हो तो ये ऐलान कर दो कि वो देशद्रोही है। तुम लोगों से कोई कैरेक्टर सर्टिफिकेशन नहीं चाहिए, ना ही मैं यहाँ कोई पॉपुलैरिटी कॉन्टेस्ट जीतने आया हूँ।
चलिए दोस्तों, आज के दिन हम बात करने वाले हैं फिल्म Rocketry मूवी के बारे में और आपको हम बताएंगे कि आखिरकार इस मूवी के अंदर ऐसा क्या है कि ऑडियंस की तरफ से मूवी को काफ़ी अच्छा सपोर्ट देखने के लिए मिला और दोस्तों फिल्म का बस अपने चौथे दिन भी काफ़ी अच्छा बना हुआ है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको बताना चाहेंगे कि ये मूवी हमारे भारत के ही साइंटिस्ट के ऊपर आधारित है, जिसके अंदर इस फिल्म के अंदर आपको एकदम ओरिजिनल कहानी देखने के लिए मिलती है। और दोस्तों आपको एक बात क्लियर पता चल जाएगी कि आखिरकार हमारा भारत देश दिन ब दिन नीचे क्यों गिरता जा रहा है और दोस्तों विदेशी हम सबके बीच में से ऐसे ऊपर क्यों उड़ते जा रहे हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि Rocketry मूवी जिसके अंदर आपको मेन लीड में R Madhavan और दोस्तों सिमरन काम करते हुए नजर आते हैं। खुशी की बात यह है कि इस फिल्म को डायरेक्ट भी R Madhavan ने करा है और प्रोड्यूस भी R Madhavan ने करा है। हालांकि इस फिल्म का जो बजट है वो अभी तक कंफर्म नहीं करा गया, फिर भी इस फिल्म का जो बजट है हम सबके बीच में 20 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म की थोड़ी सी स्टोरी की, इस फिल्म के अंदर आपको R Madhavan जी एक रॉकेट साइंटिस्ट के रूप में नजर आने वाले हैं, जो कि हमारे भारत के लिए काफ़ी कुछ करना चाहते थे। पर दोस्तों उस टाइम की सरकार, उस टाइम का समय, उस टाइम का करप्शन उन सबको ऐसा नहीं करने देता था। और दोस्तों यही कारण है कि उन्होंने अपने मोटिव को लेकर के संकल्प करा, अड़े रहे और दोस्तों उनको कई सारी परेशानियां उठाना पड़ी, जिसका नतीजा है कि आज हमारे भारत के अंदर उनके नाम का रॉकेट आज तक फेल नहीं हुआ। दोस्तों अब अगर हम बात करें कि फिल्म कितने करोड़ रुपए कमा चुकी है और फिल्म का बज़ कैसा बना हुआ है, तो दोस्तों Rocketry मूवी जिसने अपने पहले दिन कमाए थे एक करोड़ तिहत्तर लाख रुपए, वहीं पे फिल्म का दूसरे दिन का कलेक्शन रहा यानी कि शनिवार का दो करोड़ सत्तानवे लाख रुपए का। और दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म के तीसरे दिन यानी कि संडे के कलेक्शन की, तो दोस्तों फिल्म ने संडे को कमाया तीन करोड़ सत्तर लाख रुपए, जिसके चलते यह फिल्म अपने चौथे दिन यानी कि दोस्तों सोमवार को दो करोड़ बीस लाख रुपए की ऑक्यूपेंसी बता रही है। और इस फिल्म का चार दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन दस करोड़ साठ लाख रुपए हो चुका होगा। अब दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है कि अगर आप फिल्म Rocketry देख के आ चुके हैं तो आपको मूवी कैसी लगी, इस फिल्म के अंदर आपको शाहरुख खान और सूर्या सर का कैमियो कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।